हेलो दोस्तों फिर्श स्वागत है आप लोग को एक और नई ब्लाइब आज जो है बुद्धा जैन्ती है बहुत ही सूप दिन है आज तो हमारे जितने भी गाउं वाले है सभी अपने अपने मंदिर के ओर चले गए है तो मम्मी भी सुबा उत्ती ही एक तुम सुबा सुबा म और में गर की कामों को बेद बेद के जो भी हो इजी वाला काम होती है उसे जो है कंप्लीट कर दूँगी और आज थोड़ा मौसम भी अच्छा है देखो ना थन्दा थन्दा हावा आ रही है पुरा मस्त हुआ है सुरज है अभी तक देखो उधर से निकला हुआ है अभी कि आज का दिन बहुत ही बड़ा दिन है कि बुद्धा जैंती बोलने से यहां में पूरा सभी जो है बीजु की तरह मानते है मेरा तवियत के कारण जो है हम लोग उतना फेस्टिवल को मना नहीं पा रहे है तो लोगों का घर पे गुमने से एसे बीजु की तरह सब कुछ खिल हाय मंदिर जाने का तो क्या ही करो जाने सकते हूए बहुत दूर है मंदिर जो हमनों का आसा तो विवनकों जाओंगी है वह सबत्स हो करने पर है तो लोग तक सब्सक्रण करने पाका तो बस गर की काम कॉंप्लीट कर लेते हैं फैंपम को जो है गर का पास में लाकर बहुत ही इजी हो गया हमारे लिए थोरा सा एक्सरसाइस भी हो रही है तो दीदी जो है यहां से पानी उखा रही है जो फ्रेश पानी यह देखो तो लाइट तो है अभी बस वहां से होती हो में कषाए पंट Hey दरहक कर आए मैंने सारे घर का वहां पर रख दिया है और अभी कोई बोलेगा बातरूम पर बशुयारो म्म시에 सब्सक्राइब करतें हो चीहाद हूआ है तो हमारे लिए हमारे लिए जो ह´ब हो इसी होता है यहां पे उतना जगा निए आरग 60 तो वाज़े तो मुझे यहाँ पर बेदने के लिए तकलिफ होती है इसलिए वहाँ जो एक तकता देख रहा है उसी का उपर में अंदर पर फिर भी मैंने जो है अच्छे से ब्रास मार मार के बातरूम को वास कर दिया है अच्छे से दो दिया है नहीं तो कोई बोलेगा इतना गं दोलेगा तो गाऊ में एस होता है ताउने रिया पर वातरूम बलने से स्पूटि बोलता हैी न कोई बात नहीं हाव चैहीं चालिका मधिशन ऑस प्रेशन में और दिखाले जाने का तो दिल है क्या ही करो पेदल पेदल गुमने पाऊंगी पुरा रोट को खीच-खीच के जो है पुरा गुमते हैं सारे गाउं वाले बहुत ही मज़ा है तो अभी में फ्रसाप हो लेती हूं फटा-फट से और यहां कल का कप्रे वगरा जो है मैंने दूपने दे दिया है सुपने के लिए काल वास कीती साम को घर पे से केवल जो है मैं और जेरी है तो इसको थोड़ा सा वाक करा रहा हूं और अभी ना गाइस कर्मी का मोसम है तो इसे में इसकीन का क्यार रखना बहुत ही ज़दा जरूरी होता है और बहुत सारे कमेंट भी आये थे कि आप लो जो भी साइत्रस फ्रूट होता है वो सब खाना चाहिए और उसके बाद आपको जो है संस्क्रीन में जो होता है वो संस्क्रीन होना चाहिए संस्क्रीन एपलाई करना चाहिए तो हम लोग यूज करते हैं क्यूर स्क्रीन का संस्क्रीन एं उसका फेस्वास बगेरा तो यूज़ हम लोग यूज़ करते हैं कि यूरी स्केन का फेस्वास से मूँ दोते हैं हाथ बगरा दो लेते हैं अच्छे से साप पानी से उसके बाद हम लोग संस्क्रीन एपलाई करके आम लोग बाहर जाते हैं तो इसलिए हमारे इसकीन पर कोई भी प्रोग्लेम नहीं होता है एक्टम क्लियर रहते हैं संस्क्रीन को जो है फेस पर भी लगा सकता है नेक पर भी लगा सकता है हाथ जो भी पार अपका संको एक्सपोस हो रहे हैं आप उस पार्ट में आप लोग लगा सकते हो संस्क्रीन को और क्यूरी स्कीन क में बहुत दिनों से यूज करना हूँ जारी भी यूज करती है तो उसका किसी तरह का साइड इफेक्ट नहीं है कैमिकल उतना नहीं होते हैं इसमें तो बहुत ही आसान आपको दृ fiance में लेना बहुत ही आसान है क्यूरी स्कीन आपको आपको दाउनलोद करना होता है उसमें फोन नमर देखे आप रेजिस्टर कीजिए और उसमें आपको दो-तिन फोटोग्राप्स बगएरा देने होंगे तो वहां से आई दीटेक करके आपको कुछ डॉक्टर लोग रेजिमे सजेस्ट करेंगे तो उस कित को आपको जो है ओनलाइन मंगाना होता है तो हमने जो है वो अल्रेदी मंगाया है और हम लोग बहुत दिनों से यूज करने है क्यूरी स्कीन एप पे ना गाइस हर मन को जो है दोक्तर की तरफ से आपको फोलो अप भी रहता है कि वो लोग जो ह हिसाब से अगर चल गए तो आपका इसकिन ओर मस्त रहेगा क्योंकि देखने बहुत सारे अलग प्रोडथक आपको दिखेंगे जो की बूहLगे टैनिंग को हतायेंगे लेकिन और सब यूज मत कीजिए क्योंकि उसमें बहुत chemical हार्स chemical होते है जो की बात में आपको लॉंग केमिकल बगरा यूज़ करोगे तो आपको इस्किन के इंसर भी होने के चांसे होते हैं तो सोथ समाज के करना चाहिए जो कि क्यूर इसकिन बेस्त है इसमें बहुत जब्ढ़ केमिकल नहीं होते हैं तो आप आराम से यूज़ कीजिए और पुरा ऐसा ग्लोईंग स्किन पर आप ले सकते हूं तो इसलिए अभी जाए किवर स्कीन आप को दाउनलोद कीजिए और जेरी 100 जो है कोपन को यूज कीजिए और आप लोग को बहुत सारा जो है दिसकाउन भी मिल जाएगा और जेरी का जिसाब बिल्कुल ग्लोइंग स्कीन पाईए और मेरा भी तो जाए यह लिंक देस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आप लोग भी त्रीटमेंट लीजिए और अपना इसकीन को खुब अच्छे से क्यार कीजिए ना फ्रेश आप होके आ चुकी हूं दोस्तों और यहां पर जो है दिदी ने चावल भी चड़ा दिया है और इसमें जो है ड्राइ भी तो हो जाएगा यहां जो है मेने तेरे पैपींग कर दिया है पत्ता से लिख भूह भी नहीं है लमॉ का इंदिजार है वह जो है जीम से आने के बाद हम लोग और हमारे गर्ग पर बहुत सारे फूट फूट है यह देखू यहां पे है कस्तार्थ अपल हम लोग के हिते है आटासी गुलू लोकेल वाला ठोड़ा ठोड़ा पखे हुए है और ठोड़ा कच्चे है यहां पखे यह देखिए अंधर पे कुछ इस तरह का है तो अभी जो है इसको खा लेती हूँ और तेरे रुट्स का इस्टेम जो है मैंने छील दिया तक दिको कलर लग गया यह गंदा नहीं है मेरे हापको अल्रदी वर्स किया है चलो हभी यहां से जहें खा लेते हैं बॉडिक दिश्टिये बॉब हुआ है पुरम मेठा का व लंए यहां पर ब्रेक्पास कर रहा है और मुझे उतना भूग नहीं है तुर मैं ब्रेक्पास ने करूंगे दिर गोग नहीं तो दिधी तो वही से बीना खा के चली जाएगी बोल रही है मंदिर पे, मैं भी जब भूग लएगा थब खा लूँगी, अभी ये खा रहे है, उतना खास सबजी नहीं है ना, अभी मैं मंदिर जाने के लिए रेदी भी हो चुके हूँ, और ममी के लिए मैंने खाना भी ले है दो बहुत तेज है यार बिर क्या करें जना ही परेगा क्योंकि आज तो बहुत बड़ा पुजा है हमारे गोतम बुद का जनम दीन है तो हम जाएंगे पुजा करेंगे और ममी लों को खाना देंगे खाना और खिला के मैं जली से आ जाओंगी कुई दू पेवान नहीं र पेटुआ हो मैं आते आते आधे रस्ते पर रूख गई हूं यानिकि दीदी की घर पर डुकान पर यहां से हम लोग जो है प्लास्टिक की जो ग्लास ले रहे क्या हम लोग को स्प्राइट जो है डिस्टिबूट करना है साथ में भांजी चारी है बीजा रही है और दीज ज नहीं कर रहा है क्योंकि पूँप तेस है सोब लगाए है में जाम उतीन की तरफ ऑगएंगे मैं को खूल तो अव्य根स ही मंदिर की चलते हैं हम लोग बहुत तासे हैं मंदिर पराएं नहीं कि इन्ट्री वाली गया और को एक यहां हो होता है मत मीं डालने लाते हैं यहां सि इसमे करें ब्रखी लिए अभी मैने इंत्रिया है मनदिर पर और यहां पर देखिए इतने सारे लोग आये हुए है लाइट नहीं तक है गर्मी में फिर भी भगवान का पूचा करने के लिए इतने सारे लोग मैं अभी चाहती हो मम्मी के पास मम्मी का आये मम्मी को दून- यहां पर है लगों का ग्रूप इस साइट में है लेर्किया मम्मी को दुनने गई ती अंदर में अभी तक आए नहीं वोग अपना मेटेशन कर रहे हैं बहार में जहां वोग पेटते हैं वहां से अब तक आए नहीं है तो थोड़ी दिरबाद वोग आएंगे उसका बाद में जो खाना लाएं उसको वो खाना उसको दे देंगे अभी फिलाल के लिए हम लोग बहार में बैठते हैं क्योंकि अंदर में लाइत बिल्कुल नहीं है तो गर्मी बहुत है यहां थोड़ा सा बहार में हावा आते हैं उसके बाद जब पूजा सुरू होगा पूजा सुरू ह पूजा पाद की सब खताम हो गया पूजा बात खताम होने कब सारे लोग निकाल आये है यह देखिए बहुत ही तेज दूब है और हम लोग यहां थे छाये पर यह पर करवत पिछा के हम लोग यहीं से पूजा पाद गया है वो सारे लोग निकाल आ चुके हैं अभी मम्मी भी खाना देखें फिर हम लोग साथ में खाएंगे उसका बतनी घर चली जाओंगी अभी पूच चुकी हूँ जहां मम्मी लोग बनदब पूजा उजा करते हैं यहां मेधिटेशन करते हैं उस जगह में पूच गईगी और मम्मी के लिए में खाना लेके आएंगी और यहा को अभी खाना मरब दे दूंगी उसका भी एक तरीका होता है कि मेरे पास अभी केमरा मैंनी है तो वो सब दिखानी पाएंगे कैसे करके ममी को देते हैं अब मुझा के लिए मैनेज करना पड़ेगा आज बुर्दा पुने वारा दिन में जो है खीर बाता जाए रहा है यह देखो इसका पुरा तब्यारी खड़ा पो रहा है बुखार आया रहा है फिर भी खीर बातने आई है क्योंकि आज थे बगवन बुद का जनम दिन तो इन सभी को जो है खीर बता जाएगा और साथ में हम लोग भी खाएंगे हमाँ देख का दूंद दूंग माँने क्वेर इंद आज़ा साथ मोह हूं यह ब्दू खाने यह वक्यू न है यह खंगु है और यह खतके की निजोंगें कि अभी में भी खाओंगी खाना यहां बहुत जोड़ से भूग लग रही है क्योंकि सुबह में घर से खाना खा करने आयती सुबह को बहुत तेज़ भूग लग रही है यहां जो ममी लोग है वो लोग पुझापात करके सबसे पहले उन लोग को दे दिया जब उन्हों खाना सुरू किया तो अभी हम लोग भी खा सकते हैं तो हम लोग भी खाएंगे यहां साथ में आ गए दीती और भांजी भी हम लोग खाएंगे इधर अब बस खाना खाती मतलय हमाना खाना खाके हो गया खान एख खाक्यादा करने जाते हो मूं मिटा खरते है तो आज हमारे लिए बहुत ही अ जीन की हमारे मिएट्जशक आ लिपिन है कि हमारे खिणबोटा का जन्म दीन है और दोगाइब को शरी दोग आपके लोगाइब कर रहे हैं अब हम लोग आए है एक बुआजी के घर पर जहां लेने आए हैं वह निम्बू हम लोग 100 पीस लेके जाएंगे वह निम्बू पानी जो हम लोग जो भगवान को जैना मुर्ति जो है आज का दिन में गुमाते हैं यानिकि जय जय कर लेके आज का दिन में हमारे गोतमबुत इस दर्थी पर आये हैं जनम लिया है हमारे लिए बहुत खुशी की बात है तो इसलिए इस खुशी के मौके पर उस मूर्थी को लेके गुमाते हैं तो इतने दूप में आतमी लोग घुमेंगे तो पानी प्यस लागेगा तो हम लोग चाहते हैं कि थोड़ा सा पुन्य कमाएं तो इसलिए हम यहां से आये हैं निम्बू तोरने बहुत सारे न इब इस निम्बु को हम लोग निचोर के पानी निकालेंगे उसके आन थान थंदा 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 पानी सब को पिलाएंगे तोैंड इतना तो मेच्isl म एक फिर वी चल जाएगा जितना हो सकता उतना हम लोग पिलाएंगे जो जो लोग मुर्ति गुमाते हैं उन लोगों को पिला देंगे हम लोग यहां देखिए निम्भू प्रा तोड़ के रख दिया अब इसको गीन रहे है दीदी क्योंकि हम लोग इसको फ्री में लिगे नहीं जा रहे हैं खरीद के अब हम लोग निम्भू तोर्के भी हो गया और प्रा काउंट भी कर लिया कितना शाख बिला है और जा रहे हुँँ दोलोग इसनल किहां तोख रिkay हम लोग अब जाके सीधा काम पर लगना परेगा निम्मू को निचोर निचोर के निकलना परेगा हमें पटलीव देखो चाता बिल्या यहां सामान पट्रो और धूब भी तना तेज है हम लोग घर आ चुके है घर पहुंच के बहुत देर हो चुके है बहुत ज़्यादा गर्मी है यह यहां पर दो दो पंक्या यहां पर एक दो पंका लगा को लगा अभी विलोगिंग करने के लिए अवन्रो फैन को आउप कर दिया है क्योंकि उसका साउंट बहुत बहुंच करे चले इतना गर्मी का हालत में क्या करेगा पंका ही उपाई एक है लिकि विसे होता नहीं है कि अब इस नइमु का पानी निखल भूर्चिण्व अब इस न्युभू के पराएक प ननकालने सफोर प्रखेक्टें इंड पानिंगांतों इक हाँ में देखि से रिखने फिको परो का यह और निम्बू तब रस को निकाल के रखेंगे बात में जब आत्मी लोगों जो भगवान पुत कम मुर्ति को कुमाएंगे तब हम लोग इस पानी के उपर में थंड़ा पानी मिला के फिलाएंगे इसको अब फिलाल जारी रहेगा यह निम्बू को निचोरने के लिए यहां देखिए हमने निम्बू को सब पुरा निचोर के पानी इतना निकाल गया यह सारा निम्बू पानी है यहां से हम लोग फिल करेंगे वह बोटल में और वो बोटल में फिल करके हम लोग रखेंगे फ्रीज के अंदर जब आदमी लोग आएंगे तब हम लोग फ्रीज से निकाल के जो है पानी इसमें कुछ भी एड़ नहीं करना है इसमें हमने सुगर भी एड़ कर दिया और थोड़ा सा नमक भी एड़ कर दिया और इसमें बस और मेरे लिए जो है दिदी का घर से खीर लेकर आई ती अब हम दोनों मियावी भी खाएंगे खीर में तो गुम पिर नहीं सकती हूँ अभी देखो बेद बेद के मुझे मिल रही है प्रसाद बहुत यह अच्छा दिन पर और इसे खीर खाने मिल रहे है वहां देखो संबात जा बहुत पसंद है इस चलो हावी दोनों खाएंगे न और इतनी खतनाक गर्मी हो रही है तो लम्मो बोल रहे है कि वएडार रिपोट में मंडे से लेकर मंडे से पूरा एक हफ्ता बारिस दिखा रहा है आभी देखते हैं बहुत गर्मी इतनी गर्मी लाइट भी कभी दि बढ़िया बोलेती ना सुदो में हम लोग जो है बुद्दा जायें कि गार देंदे बीजी तरह मानते हैं तो इस बाद जो है मेरा तब्यक के कारण हो नहीं पाया अब बहुत ही दूप दे रही है तो दूप के कारण जो है गर्का उपर में रहना भी मुश्किल हो गया फैन का निचे पर तीप फिर भी बहुत ही गर्मी लग रही है तो अब ही मैं आंगन पर आई हूँ यहां बेती हुई हूँ आंगन पर तो आंगन पर जो है थोड़ा स तो उसे एटेंड करने पाएगी दिदी क्योंकि मुझे सामका वक्त में वीडियो आपलोड करनी परती है तो उसकी कारण तो वीडियो सुबह में जितना बनाया वेसी से जो है वो काम चला लेना तो बस दिन बर ऐसी गर्मी के कारण जो है उतना ब्लोग भी बनाने पाते हैं और देख सकते हो मेरा हालत तो इसलिए जो है मैं बाहर पर जा नहीं सकती और ब्लोग भी बना नहीं सकती तो गर पर अच्छा अच्छा कॉंटेंड होने से में बना लेती हूँ और सामका वक्त में जो है मंदीर पर फंक्शन वगरा होगा तो वो जो है वीडियो में दिखा लागे मंदी और आज का ब्लोग जो है आप सभी को केसा लागा हम लोग का इसे नियम द्रम जो है एसे होती है ज़्यादा तर वीडियो में उतना केप्चर करनी पाया क्योंकि गर्मी बहुत जदा थी ना दोपहर को उसकी कारण तो आप सभी को जो है आज का ब्लोग केसा लागा कोमेंन करके जरूर बता दीजिएगा तो मिलते हैं आप लोगों से फिर से एक और नए ब्लोग के साथ बाई बाई